नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कोई भी पीड़ित परिवार हो जिन्हें न्याय नहीं मिल रहा है, जो आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने के कारण न्याय पाने में उन्हें कठिनाई हो रही है, कमज़ोर वर्ग के हैं, एस सी एस टी के सदस्य हैं या ए बी सी के सदस्य हैं, जिसकी वार्षिक आय डेढ़ लाख रुपये से कम है, तो वो अपने वाद से संबंधित किसी भी न्यायालय में, हाई कोर्ट में भी किस प्रकार विधिक सेवा प्राधिकार के तहत निःशुल्क अधिवक्ता नियुक्त करवाकर आप अपने वाद से संबंधित सूचना देकर अपने वाद की पैरवी निःशुल्क कैसे करा सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं, जो पहली बार देख रहे हैं, जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे आरटीआई एवं न्याय से संबंधित उचित जानकारी आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर रहे हैं, जिससे हर प्रकार के इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग विधिक सेवा प्राधिकार के तहत किस प्रकार, किस विनिमय के तहत यह सेवा प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, कमज़ोर वर्ग को विधिक सहायता। बिहार राज्य का कोई भी ना, नागरिक आर्थिक या किसी अन्य अक्षमताओं के कारण न्याय पाने से वंचित न रह जाए, इस उद्देश्य से पूर्ति हेतु कमजोर वर्ग को मुफ्त कानूनी सहायता उपलब्ध कराने हेतु उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति पटना का गठन किया गया है, जिसके लिए बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकार विनिमय उन्नीस सौ अंठानवे के तहत विधिक सेवा प्राप्त करने हेतु प्रावधान बनाया गया है। कानूनी सेवा प्राप्त करने हेतु पात्रता, तो कौन पात्र होंगे? ऐसे व्यक्ति जो बिहार राज्य का मूल निवासी हो तथा किसी न्यायालय में लंबित मामला का पक्षकार हो, कानूनी सेवा प्राप्त करने का हकदार हो सकता है। अगर क उस व्यक्ति का वार्षिक आय डेढ़ लाख रुपया से अधिक न हो। दूसरा, वह व्यक्ति अनुसूचित जाति जनजाति का सदस्य हो। ग वह मानव दुर्व्यवहार से पीड़ित हो अथवा संविधान के अनुच्छेद तेईस से निर्दिष्ट भिखारी हो। घ वह व्यक्ति अठारह वर्ष से कम आयु की बच्ची या सोलह वर्ष से कम आयु का बच्चा हो। अंगो वह व्यक्ति मानसिक रूप से बीमार हो। चौ वह व्यक्ति प्राकृतिक आपदा, संजातीय हिंसा या औद्योगिक दुर्घटना से पीड़ित हो।
छ औद्योगिक कमज़ोर हो, जो एक किन्नर, एक वरिष्ठ नागरिक या एचआईवी से संक्रमित या किसी प्रकार के कैंसर से ग्रस्त व्यक्ति या असंगठित क्षेत्र का एक कर्मकार या तेजाब हमले का पीड़ित व्यक्ति हो। झ वह व्यक्ति किसी भी तरह के अभिरक्षा में या मन चिकित्सकीय परिचर्चा गृह में हो। अंग्यों लोक महत्व के मामले जिसके निर्णय का प्रभाव समाज के कमज़ोर वर्ग पर पड़ने की संभावना हो के पक्षकार को भी कानूनी सहायता प्रदान कर सकते हैं। विधिक सेवा प्राप्त करने की विधि। तो निम्नलिखित में से सभी किसी एक या एक से अधिक ढंग से विधिक सहायता प्रदान की जा सकती है। क है किसी विधिक कार्यवाही के संबंध में भुगते उप, उपगत प्रक्रिया फीस अथवा अन्य सभी खर्च। ख विधि कार्यवाही में विधि व्यवसायी द्वारा प्रतिनिधित्व। ग विधिक कार्यवाही में आदेश की प्रमाणित प्रति और अन्य दस्तावेज़ प्राप्त करना। घ विधिक कार्यवाही में दस्तावेज़ का मुद्रण एवं अनुवाद सहित कागजात की पुस्तिका तैयार करना। अंगों कोई अन्य व्यय जिससे अध्यक्ष या विधिक सेवा समिति या प्राधिकार किसी खास मामले में स्वीकृत करना उचित समझे। किन मामले में विधिक सहायता नहीं दी जाएगी, इसका भी खास ध्यान रखेंगे कि किस किस मामले में आपको विधिक सेवा समिति निःशुल्क नहीं उपलब्ध कराई जाएगी। निम्नलिखित मामले में विधिक सहायता नहीं दी जाती है। क मानहानि से संबंधित यदि कोई वाद हो। ख विद्वेषपूर्ण अभियोजन हो। ग ऐसी कार्यवाही जिसमें व्यक्ति न्यायालय की अवमानना से आरोपित हो। घ किसी निर्वाचन से संबंधित कार्रवाई हो। अंगो ऐसे अपराधों से संबंधित कार्रवाई जो केवल एक हज़ार रुपये से अधिक जुर्माना से दंडनीय नहीं हो। च आर्थिक अपराधों और समाज कल्याण विधियों के विरुद्ध या नैतिक अक्षमता विधायक अपराधों से संबंधित कार्रवाइयाँ हो। छ जहाँ विधिक सहायता मांगने वाला व्यक्ति केवल पदीय हैसियत से कार्रवाई से संबंधित हो या मात्र औपचारिक पक्षकार हो, ऐसे जो भी संबंधित होंगे इन्हें विधिक सहायता प्रदान नहीं की जाएगी। तो आप लोग ध्यान रखें, इस विधि से आप अपने वाद से संबंधित आवेदन देकर आप निःशुल्क विधिक सेवा प्राधिकार के तहत एडवोकेट को नियुक्त करवाकर अपने केस की पैरवी करवा सकते हैं। जय हिंद।